संसार में कुछ भी स्थाई नहीं है, वह जो आया है उसे जाना है, कोरोनमा हमारी भी आई और जल्दी ही चली जाएगी, चलो वीज तो बीद गया, अब तो हमें 21 सा बनना है, यह बात उज्जेन के संत शिरी क्रश्न देव शरन महाराज ने कहीं वे गायतरी परिवार मनावर, इंदोर और प्रेस कलब इंदोर के सोजने से हुए कोरोनाय उद्धाओं के संबान समारों में बोल रहे थे, इंदोर प्रेस कलब के माथूर सभागर में बड़ी संख्या में उपस्तित कोरोनाय उद्धा और नागलिक मौजूद थे, मीडिया क प्रिकार निशीकात मर्लोई को कोरोनाय उद्धा के रूप में संबानित किया गया, संचाला नोम प्रकाश अगरवाल ने किया, आभाल हरियों मोर इने माना, इंदोर से ब्यूरो की रिपोर्ट जो आया है, वो जाएगा, बहुत दिन तक कुछ भी टिकने वाला नहीं है, इस आशावालिता से हमको भरे रहना है, हम एक उदाहरण हमेशा दिया करते हैं, कभी-कभी संधर्श कैसे हमको जीवन शेली सिखाता है, छोटा सा कोई तिदली केंडे का उदाहरण हम बार बार उसमें से बच्चा निकल के बाहर आ रहा है, उसके अपने पंकों को पड़पढाता हुआ, धिरे-धिरे परिश्रम करता हुआ, एक चोटा बच्चा बैठा था, उसने सोचा इसको बहुत संगर्श हो रहा है, इसको जदी निकाल तो, अंडे को खोड़ करके निकाल कर उसक दिखता तो है बड़ा प्रिशन, बड़ा भयाब अफ़रमात्मा, बड़ा निश्पर और कुरू है, मगर उस समस्या से निकल कर आप बाहर आते हैं, उसके बाद आपने बितर एक विशेश प्रकार का मनोबल एक विशेश प्रकार के शक्तिक आनुबव करते हैं, ऐसे समय म जो कभी किसी दूसरे के पर की सोचना जानते ही नहीं थे सूर्थ परक जीवान जीते थे उन्होंने भी अपने स्वार्त परक्ता संकीर नताएं छोड़ छोड़ कर के दूसरे की सेवा में अपने आपको अरपन किया है, अच्छा, जिन लोगोंने सीध्य आ करके किया हैं, तो बहुत-बहुत साध्वा थे ही उनको तो वंदन उस भगवान की विभूतियां है क्योंकि शेगीता जी कहते हैं यदियत विभूतिमत सत्वम श्रीमदूर जितमेवबा तब तत्त एवावगत सत्वम मम्तेजूं फसंभवं आज कोरोना को लेकर के उतना भैद नहीं हैं क्योंकि बहुत पढ़ गए हैं बहुत जान पर जब आरम बकाल था ऐसा लगता था कि अमराज भैसे पर सामने ही खड़े हैं ऐसे समय में जो लोग निकलते के काम करते थे अपने अपने घरों में बैठे हुए उन लोगों के चितर देखकर के अख़वारों में कहीं या कही मोबाइल आदी पर उनके जो इंटरनेट पर चितरा देखकर के लगता था भगवान शायर ऐसा ही होता है आज यहां पर आप समय मीडिया कर्मी बैठे हैं वो जाकर के ऐसे इसी स्थितियों में जब फोटोग्राफ से लेकर के आते थे और कई स्थानों पर दो और चिकित्स कई लोग ऐसे हैं हमको बताया भी गया और लगाता सुनते रहें आप सब में आपके बीच में भी वही सब लोग हैं अपने परिवार में भी कई के दिनों तक जो लोग सीधे बच्चों को गले भी नहीं लगाया दरवाजे के बाहर वैठे रहें वहीं बच्चे आकर के चाहे और बसके फिल उतना ही गोजन बहर दरवाजे के बाहर गेट के बाहर रहें ख है अपने काम पर निकल जा थे और कई के लोगों ने तो यहां तक कर दिया कि घर परिवार में अंदर जाना तक भी बंद कर दिया कैंट इस अब किसलिए है ताकि हम सब सेवा करके समाज में कई लों का जीवन बचाने, कि कितनी बड़ी उदारता है, कितनी बड़ी भीतर की इस भगवदी भाव नहीं तो है, वसुद है वह कुटमबकम का है, विशिष्ट भाव हों को इस दौर में देखने को बिला, आई भी चीज तो चली जाएगी याद रह जाएगी इस भूतियां, याद रह जाएगी वो शिक्षा हैं जो इसके बीच में मिली हैं, नकारात्मक्ता बहुत आयों, मगर उसके बाद भी कई लोग सीधे, तो कई लोग अपरत्यक्ष रूप से, कई लोग परसपर मॉबाइल पर फोनों के माध्यम से भी एक अब 20 साजियों में, वो शिक्षा हैं बहुत सारी प्राप्त हुई हैं, जो बच्चे कभी अपने माबाप से ठीक से बात भी नहीं करते थे, उनको जो दूर-दूर नोकरियों में थे, जिनको फुरसत भी नहीं थी, वो पास में आकर के रहे, और कईयों को तो ये प्रेरण प्रतिशत तो नहीं होता है, पर अगर 40-30 प्रतिशत भी बहुत बड़ा काम हो गया, आज की बहुतिक वाजिता की दोड़ में, भुख छोड़ करके अब अपने परिवार के साथ रहना, थोड़ा समाच के साथ मिलकर, ये सोशल दिस्टेंसिंग शब्द तो कहां से आया ब बार बार यह बात कहे रहे हैं उसको हम भार लोग समझाया करते यह लगों के लगता था दकियान उसी लोग है पुरानी बातें एक पूलों कहते थे खॉथえば आप नहीं हुआ आपने दुदारों से दुर। हुआ तो ही। लोग गोजन आहर इत्यादी की पवित्रता को लिकर कि कितना सजग और साथधान होगे। शुचिता का सिध्धान थुमको सीखने को मिला। हाइजीन अलग चीज है। शुचिता है। पाहर के देशों में हाइजीन। हम लोग ने शुचिता को हमेशन से आदर किया है। सम्मान किया। शुचिता का सिध्धान तो लोगों को समझ में नहीं आता था मगर अपने हाप रूटीन में आ गया। भगवान को भी छड़ी मारना आता है। हम इसको दूसरी द्रश्टी से देखते हैं। कोरोना एक प्रकार से भगवान की करोना ही थी। करोना ही तो थी। जो कई लोगों को बैठ करके कुछ गरंथों का अनुशिलन करने का उसर भी मिला। जोगीता भागवत रामयान आदी से सद गरंथों से सद पुस्तकों से लाइबरियों में आप जकल भीड बिल्कुल खतम होगी पहले कि इतनी भी दूआ करते थी। थोड़ा लोग गरंथों के और आकरशित हुए। कुछ पढ़ने का उसर मिला। हमको एक बात हमारे राष्टर के आदरणी प्रधानमंत्री महदय की पात समर्ण रहती है। उन्होंने कही थी और बहुत सुंदर लगी जब वो जाबुआ पधा रहे थे। जाबुआ के पास में जो चंदरशीक राजाजी का जन्मस्थान ने वहां। और उन्होंने इक पात गही थे महापर के लोग कहते हैं, हम लोग दुर्भागी हैं, जो हम उस समय पैदा नहीं हुए जब राष्टर परतंत्र था, तो हमको भी राष्टर के लिए मरने का मौका मिलता, तो उन्होंने का आप ऐसा क्यों सोचते हैं, अगर उनको राष्टर के लिए मरने का मौका मिला, तो आपको राष्टर के लिए जीने का मौका मिला है, आप अपना सर्वस्प राष्टर के लिए आउटकर, आप जहां हैं, जैसी स्थिती में हैं, जो कर रहे हैं, हमने देखा कई माताय जो टिफिन सेंटर्स चलाती थी, उन्होंने कई दरीग परिवारों को भुजन बना-बना के हम देखा पहुंचाया, उस समय जब बड़ी बिकट स्थिती थी, विशनकार था, कई लोगों ने अंदर के लोगों के लोगों के हम किराना पहुंचाने का, इस बहुत कुछ काम किया, अपनी अपनी जगा जो विप्ती जो कुछ कर सकत उसको सेवा का अउसर मिला, ज्यान दीजिये, तैरना सीखना है, तो जलाशाय में उतरना पड़ेगा, किनारे पे खड़े रह रहे करके आप तैरना नहीं सीख सकते हैं, केवल सेवा की बाते माईट पर करने से सेवा नहीं होगी, यह अउसर जो सामने आया, इसका मतलब जगे हम लगे जगाने विश्व, लोग में तब पहला आलोग, खुद जागेंगे, तो लोगों को जगाना हम सिखा पाएंगे, हाथ में प्रकाश स्तंब लेकर के, दूसरों को प्रकाश तबी दे पाएंगे, जब खुद के चक्षु खुले हुए होगे, कई मानों में इस उपर कोई एंजीनियर खड़ा हुआ है, नीचे कोई मेजदूर है, सबसे नीचे खड़ा है, वो उसका ध्यान अपनी और आकरशित करना चाहता है, उपर से उसने चिलाएगा तो आबज नहीं जाएगी, उसने दस रुपे का नोट गोडी माडी करके उपर से धेका, उसके पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भूलें